प्रेंज को लाइक और शेयर करें जो मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लाइए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले ताकि मेरे चैनल के नोटिफिकेशन आपको आते रहें मेरे टाइटिल से आज आपको पता चलगया होगा कि मैं dark circles के बारे में बात करें हां बहुती common problem है these days and it is very commonly ignored also dark circles के बारे में हम ज़्यादा करके बात नहीं करते हैं और उसे इग्नोर कर देते हैं बट हमें ये समझना चीए कि dark circles हमें एक sign है हमारे body की तरब से कि आपका लाइफस्टाइल ठीक नहीं चल रहा है उसे वापस ट्रैक में लाइए डार्क सकल सोने के में रीजन तो लैक ओफ स्लीप ही होती है जी हाँ आपकी नीन्द पूरी नहों और उसके भी बहुत रीजन्स होते हैं आजकल जॉब प्रूफाइल ऐसे होते हैं जहां नाइट शिप्स होते हैं और लेट नाइट शोते हैं तो अबिसली आपकी नीन्द डिस्टर्ब होती है जिससे डाक सकल सोने के चांसे होते हैं नेट्फ्लिक्स और ऑमजोन भी जिम्मेदार है लाक ओफ स्लीप का तो ओर देखें जरूर लेकिन टाइम से देखें और टाइम से अपनी नीन्द पूरी कीजिए क्योंकि नेट्फ्लिक्स और आमजोन आपका डाक सकल सठीक करने नहीं आएगा वह आप यिको करना है और अगर आप प्यार में है, जी हाँ, इफ यूर इन लव तो पूरी चांसे हैं कि आपकी नीन गायब है और आपकी नीन पूरी नहीं हो पा रही है वेल इस टॉपिक में मैं ज्यादा नहीं बोल पाऊंगी क्योंकि हमारे भी दिन हुआ करते थे और प्यार में तो ऐसा है कि सब कुछ अच्छा लगता है फिज अटक सकल्से क्यों नहीं हो लेकिन जोग सपाट दक सकल्स होने के और भी कारण हो सकते है deficiency of iron हो सकता है excessive drinking and smoking हो सकता है fatigue हो सकता है stress हो सकता है तो इन सब का ध्यान देना हमें बहुत जरूरी है तो अगर आपकी नीन पूरी नहीं हो पार यह देखे job reasons है आपका work profile ऐसा है तो वो अलग बात है लेकिन जब आपका job जिस भी time पे पूरा होता है उसके बाद आपने 7-8 घंटे की नीन आप पूरी करें और अगर आपका job profile ऐसा नहीं है आप TV, phone या किसी और reason से party करने की वज़े से अपनी नीन डिस्टरब कर रहे हैं तो please अपनी lifestyle को बदलिए वापस track पे ले आइए और time से अपनी नीन पूरी कीजिए साथ से आध गंटे की नीन बहुत जरूरी है हमें यह भूलना नहीं चाहिए क्योंकि जब हम सोते हैं हमारी body तभी भी अपना काम करती रहती है अगर हम realize करें थोड़ा ध्यान दे उपने उपर तो जब हम बहुत screen time कर लेते हैं बहुत ज़्यादा देर screen के सामने बैट जाते हैं पर चाहिए वो काम की वज़े से हो चाहिए schooling की वज़े से हो या किसी और वज़े से हो अगर हमने बहुत ज़्यादा screen time देख लिया है तो अब मैं बात करूंगी कुछ ऐसे DIYs की जो आपके आखों को अराम देता है रिलैक्स देता है और वो समान आपके घर में ही होते हैं आपको कुछ बाहर से लाने की जरूत नहीं कोई एक्स्ट्रा पैसे खर्च करने की जरूत नहीं इन घर की चीजों से ही आप अपने डाक सक को रिड्यूस कर सकते हैं और उसमें नंबर वन पे आता है क्यूकंबर खीरा क्यूकंबर में कूलिंग एंड स्किन लाइटनिंग एजन्स होते हैं जो आपके डाक सकल्स को रिड्यूस करने में बहुत मदद करते हैं और आखों को कूल करते हैं आपको कुछ नहीं करना है सि नेक्स है green tea bags जी हाँ, green tea में antioxidant properties होते हैं जो आपके dark circles को reduce करने में मदद कर सकते हैं green tea commonly use होते हैं हम सब के पास होता है तो आप simply दो green tea bag ले लीजिए उन्हें थोरी दे refrigerate कर लीजिए ठंडा कर लीजिए और उसको अपने आखों में कम से कम 20 मिलिट के लिए आप रखकर आराम कीजिए green tea भी help करता है आपके dark circles को reduce करने में यह process आप हफते में दो से तीन बार कर सकते हैं next comes milk milk is rich in vitamin A वो आपके skin को brighten करता है और moisturize करता है हम सब के घर में दूद रहता ही है अमें कुछ नहीं करना है ठंडा दूद लेना है और दो cotton balls लेके उन्हें दूद में डिप करना है जो excess दूद है उसे निकाल कर अपनी आखे बंद करके आखों में वो cotton आपको रख देना है कम से कम 20 मिनिट के लिए आप रखे और यह प्रैक्टिस आप हफ़ते में तीन बार रिपीट कर सकते हैं इससे आपके dark circles reduce होंगे आपका skin moisturize रहेगा और skin brightened भी होगा नेक्स्ट है potato आलू जी यहां very commonly used for dark circles and it has natural bleaching properties जो आपके dark circles को reduce करने में मदद कर सकता है आप simply slices काट कर अपने dark circles पर रख सकते हैं उसे 15-20 मिनिट के लिए और यहां तो फिर आप आलू को grade कर सकते हैं या कदू कश कर सकते हैं और फिर उसका pack बनाके अपनी आँखे बंद करके इसे apply कर लीजे कम से कम 20 मिनिट के लिए you can repeat it twice a week इसके रिजल्स बहुत अच्छे आते हैं और आपके dark circles बहुत रिड्यूस हो चाते हैं next comes aloe vera gel, aloe vera gel again very commonly used अगर आपके घर में aloe vera plant है तो आप उसके जेल निकाल कर अपनी आँखों पर अपलाई कर सकते हैं उससे भी dark circles reduce होते हैं और आपके skin को बहुत ताइम से और रिड्यूस नहीं हो रहे हैं तो आप टमाटर का भी यूज कर सकते हैं जी हाँ टमाटो जूस आप निकाल लीजे एक से दो टी स्कून आप निकाल लीजे और cotton के help से आप उससे यहां पर अपलाई कर सकते हैं आपको के डाक सकल्स में बहुत लोग उसमें लेमन भी यूज करते हैं लेकिन मैं परस्नली लेमन आपको सजेस्ट नहीं करूंगी क्योंकि लेमन थोड़ा स्ट्रॉंग हो सकता है इसकिन के लिए और अगर आपकी बहुत सेंसिटिव है तो वह थोड़ा हाँ अफिक कर सकते कर लोग करते हैं अपके लिए को प्रॉपटीस होते हैं जिसले की स्किन ब्राइटेन होता है और अछिंग धब करने में जब वह चाल करें बंद करके उन्हें रिलाक्स करना है तो गर्ल्स ये थे मेरे कुछ DIY टिप्स तो रिड्यूस डार्क सकल्स अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजेगा अब मैं मिलती हूँ आपसे अगले व्लॉग में तब तर के लिए बाए